हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका krishi kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं assistant agriculture officer class two की वैकेंसीज़ के बारे में, जो कि ओडिशा स्टेट में आई हुई हैं। इस वीडियो में हम आगे बात करने वाले हैं कितनी पोस्ट है, पे लेवल क्या है, कब से आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं और कौन एलिजिबल है। सबसे पहले हम बात करें कब से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है, तो 28 जनवरी से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप भर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट है 28 फरवरी। 28 फरवरी तक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप भर सकते हैं। पे स्केल यहाँ पे देखिए तो 9300 से लेके 34,800 और उस पर आपका ग्रेड पे 4600 रहेगा। इसके बाद हम देखिए वैकेंसी पोजीशंस की, तो यहाँ
अनरिजर्व कैटेगरी में 62 वैकेंसीज।
एस सी बी सी में 14 वैकेंसीज़ हैं, एस सी कैटेगरी में 20 वैकेंसी है और एस टी कैटेगरी में 27 वैकेंसीज़ हैं। इस तरह से टोटल वैकेंसीज़ आपकी हो जाती हैं 123। यहाँ पे Age limit की बात करें तो मिनिमम एज 21 ईयर्स बताई गई है और मैक्सिमम एज बताया गया है 38 ईयर्स और कट ऑफ डेट है first of January 2021। Educational qualification की बात करें तो bachelor degree of science in agriculture और हॉर्टिकल्चर, सभी स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं जिन्होंने एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर में अपना ग्रेजुएशन किया है। एग्जामिनेशन फीस देखें तो 500 रुपीज़ है। एस सी, एस टी और P W D candidates belonging to Odisha they are exempted from payment of the fees. मतलब इनके लिए S C S T category के लिए, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस नहीं है। मेथड ऑफ सिलेक्शन देखें तो पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, देन उसके बाद इंटरव्यू। रिटन टेस्ट में आपके दो पेपर होंगे जो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन होंगे। दो घंटे का टाइम मिलेगा आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के लिए और हंड्रेड मार्क्स हर एक पेपर को रहेंगे, मतलब एक पेपर सौ मार्क्स का और दूसरा पेपर भी सौ मार्क्स का। और निगेटिव मार्किंग यहाँ पे पॉइंट टू फाइव परसेंट रहेगी और इंटरव्यू के लिए आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स कंसिस्ट किया जाएगा। इस तरह से आप देखें सौ नंबर का आपका पहला पेपर, सौ नंबर का दूसरा पेपर और इंटरव्यू आपका पच्चीस नंबर का। प्लेस ऑफ एग्जामिनेशन देखिए तो यहाँ पे सेंटर आपका कटक बताया गया है। इसके बाद हम बात करें अदर एलिजिबिलिटी कंडीशन की, तो सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए। इसके बाद उड़िया आपको लिखना, पढ़ना और बोलना आना चाहिए और इसकी कुछ क्राइटेरिया हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन। अगर आपने middle school examination Odia as a language पढ़ा है तो आप इसमें एलिजिबल हैं। इसके अलावा मैट्रिकुलेशन और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन अगर आपने ओडिया पढ़ा है तो आप एलिजिबल हैं। आपने लैंग्वेज टेस्ट ओडिया का पास कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं। एप्लीकेशन फॉर्म में आपका टेंथ का सर्टिफिकेट, बैचलर डिग्री जो आपने जहाँ से भी कर रखी है एग्रीकल्चर या हॉर्टिकल्चर, उसके साथ मार्कशीट और two recent passport size photo आपकी लगने वाली हैं। Proof of identity as Aadhaar card, caste certificate अगर वैलिड है तो, ओडिया टेस्ट अगर आपने पास किया है तो उसका सर्टिफिकेट, डिसेबिलिटी है तो उसका सर्टिफिकेट। अगर आपकी डिग्री में जो डेट है वो 28 फरवरी के बाद की होगी तो आप इसमें एलिजिबल नहीं होंगे।
यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में पहले आपको पेमेंट करना होता है, तो पेमेंट करने की लास्ट डेट है 28 फरवरी। एक बार पेमेंट हो जाए तो आप अपना फॉर्म 3 मार्च तक भी सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों ये था पूरा वीडियो असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर के लिए। कि जो भी डिटेल्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, तो डिस्क्रिप्शन चेक करना ना भूलें। ये नोटिफिकेशन भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, तो उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कोई भी कन्फ्यूजन रह जाता है तो कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों अगर वीडियो यहाँ तक आप देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही नए जॉब नोटिफिकेशन के लिए। मिलता हूँ मैं आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें Krishi Kranti यूट्यूब चैनल। सच आनंद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।